अच्छे स्वास्थ्य के लिए वास्थू टिप्स सुनिश्चित करें कि आप अच्छी नींद के लिए दक्षिन दिशा में सिर करके सोएं घर के मध्यभाग को हमेशा खाली या बहुत हलके फरनीचर के साथ छोड़ देना चाहिए यह बिना किसी प्रतिबंध के उर्जा का मुक्त प्रवा सुनिश्चित करता है अगनी तत्व के असंतुलन से घर में रोग होता है तो इसे संतुलित करने के लिए मोमबत्ती, दिया या चिमनी जैसे अगनी तत्व के लिए सबसे अच्छी जगह घर की दक्षिन पूर्व या उत्तर पश्चिन दिशा है विस्तर के विप्रीट शीशे लगाने से बचें क्योंकि सोते हुए व्यक्ती को प्रतिबिम्बित करने वाले दरपन उर्जा की निकासी की समस्या पैदा करते हैं जिससे बीमारी होती है सुनिश्चित करें की आपके बाथरूम की उर्जा और रसोई की उर्जा का मिश्रण नहीं है जदी वे एक दूसरे के विप्रीथ हैं तो सुनिश्चित करें की दरवाजे हमेशा बंध हो अगर घर में कोई अस्वस्थ है तो कमरे में जल्ती हुई मोंबत्ती रखने से उन्हें जल्दी ठीक होने में मदद मिलेगी अच्छी सेहत के लिए पानी पीते समय अपना मुह उत्तरपूर्व या पूर्व की ओर रखें खटे फलों के पौधे उगाना और उन्हें घर के प्रवेश द्वार पर रखना घर में अच्छे स्वास्थे को आमंत्रित करता है अच्छे स्वास्थे को सुनिश्चित करने के लिए घर की दक्षिन दिशा में मुख करके हनुमान जी का चित्र लगाएं क्योंकि वे हमारे स्वास्थे के रक्षक हैं